इस वीडियो में डिस्कस करेंगे New Zealand women tour of South Africa women के फर्स्ट टी ट्वेंटी I match के प्रिडिक्शन के बारे में। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देखोगे ये मैच खेला जाएगा फ्राइडे को six of October nine thirty PM. Venue रहने वाला है बफेलो पार्क। एंड मैं आप सभी को बता दूं फर्स्ट टी ट्वेंटी I match से पहले दोनों ही टीम्स ने तीन मैचेस की ओडीआई सीरीज यहाँ पर प्ले की है, जहाँ पर फर्स्ट दो matches South Africa women team ने विन किए थे and third ODI match New Zealand women team ने विन किया था। तो आगे बात करेंगे इस मैच के बारे में, सारी चीजें इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। टी ट्वेंटी I matches में कौन सी टीम यहाँ पर ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो सकती है, because आप देखोगे तो ओडीआई में साउथ अफ्रीका वुमेन ने सीरीज को दो एक से अपने नाम किया, लेकिन टी ट्वेंटी I records क्या कहते हैं, टी ट्वेंटी I records एकदम अपोजिट। आप देखोगे यहाँ पर न्यूजीलैंड वुमेन टीम यहाँ पर फेवरेट रहने वाली है। टोटल हेड टू हेड दोनों ही टीम्स ने फोर्टीन मैचेस प्ले किए हैं। साउथ अफ्रीका टीम ने तीन मैचेस विन किए हैं, न्यूजीलैंड वुमेन्स टीम ने यहाँ पर टेन मैचेस विन किए हैं, एक मैच यहाँ पर अब अंडर रहा था। सारी चीजें इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। बस आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि इस वीडियो को बस एक लाइक करके स्टार्ट कीजिए। साथ ही इस मैच की जो भी final small league team, grand league teams and further updates रहने वाली हैं, like playing eleven, pitch report, सारी चीजें आप सभी को हमारे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाएगी, जिसकी लिंक आप सभी को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। सो वहां से जाकर आप सभी हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ यहां पर फाइनल टीम्स एंड अपडेट्स के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही guys if you are new so make sure to subscribe our channel. साथ ही गाइस बेल नोटिफिकेशन को याद से ऑल पर सेट करना, सो that in future आने वाली जो भी वीडियोस एंड लाइव सेशंस की अपडेट्स रहेगी सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी। बात करेंगे पिच रिपोर्ट के बारे में, तो इस वेन्यू पर बहुत टाइम के बाद मैचेस खेले जाएंगे। आप देखो इससे पहले यहाँ पर जनवरी फरवरी में वुमेन्स ट्राई सीरीज मैचेस यहाँ पर खेले गए थे। ओवरऑल देखा जाए तो pitch will be new and fresh, new and fresh wicket आप सभी को यहाँ से देखने को मिल सकती है। Batsman and quality fast bowlers important रहेंगे। जैसे आप देखोगे दोनों टीम्स के पास बहुत क्वालिटी फास्ट बॉलर्स यहाँ पर आप सभी को मैरिजन काप दिखेंगी। न्यूजीलैंड वुमेन टीम की तरफ से ली तहुहू है एंड हैना रोव है, तो दोनों टीम्स की तरफ से क्वालिटी फास्ट बॉलर्स देखने को मिलेंगे। साथ ही spinners might come in game, दोनों टीम्स के बाद क्वालिटी स्पिनर्स भी देखने को मिलेंगे। लाइक आप देखोगे मीलिया कीर एक क्वालिटी स्पिनर है। ओवरऑल देखा जाए तो न्यूट्रल एंड बैलेंस विकेट देखने को मिल सकते हैं, जहां पर बैट्समैन भी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, स्पेशली क्वालिटी बैट्समैन एंड यहां पर बॉलर्स भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बात करेंगे इस वेन्यू पर जो रिसेंटली मैचेस खेले गए थे, जो कि बहुत पहले खेले गए थे। यहाँ पर आप देखोगे उतना ज़्यादा हाई स्कोरिंग ये वेन्यू नहीं होता है। 109 फॉर 4 ये मैच यहाँ पर चेज हो जाता है। उसके बाद आप देखोगे 94 पे 6, 95 पे 2 ये मैच यहाँ पर चेज हो गया। 97 फॉर 6 एंड 98 फॉर 0 यहाँ पर टीम ने बिना विकेट गवाए यहाँ पर चेज कर लिया था। उसके बाद यहाँ पर ये मुझे याद आ रहा है इंडिया वुमेन टीम का मैच था, जहाँ पर इंडिया ने यहाँ पर 167 स्कोर किए थे दो विकेट के नुकसान पर। चेज यहाँ पर टीम नहीं कर पाई थी। 141 फॉर 5 ये मैच यहाँ पर चेज नहीं हो पाया। 147 फॉर 6 एंड ये मैच भी यहाँ पर चेज नहीं हो पाया। यहाँ से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोगों को पता चलती है, अगर स्कोर यहाँ पर आप देखोगे 140 150 के ऊपर जाता है तो उसे चेज करना थोड़ा सा यहाँ पर डिफिकल्ट हो जाता है। वहीं पर आप देखोगे जब स्कोर 100 रन्स के अराउंड है, यहाँ पर सारे मैचेस में चेज हो गया है। 109 रन्स ये मैच भी यहाँ चेज हो गया, 94 ये भी चेज हो गया, 97 ये भी चेज हो गया। साउथ अफ्रीका वुमेन टीम ने इस वेन्यू पर सिक्स मैचेस प्ले किए हैं, तीन मैचेस टीम ने विन किए हैं। New Zealand team first time play करेंगी एंड फर्स्ट इनिंग बैट करते हुए तीन मैचेस टीम ने विन किए हैं जो लास्ट सिक्स मैचेस वेन्यू पर खेले गए हैं। Head to head records as we discussed 14 matches दोनों ही टीम्स ने प्ले किए हैं। साउथ अफ्रीका वुमेन के रिकॉर्ड थोड़े से डाउन है, तीन मैचेस टीम विन कर पाई है। न्यूजीलैंड वुमेन टीम ने यहाँ पर टेन मैचेस विन किए हैं। साउथ अफ्रीका टीम की तरफ से ओपन करेंगे Laura Wolvaardt, right hand batsman है। Head to head T twenty I में एट मैचेस प्ले किए हैं, वन फिफ्टी फाइव रन से ट्वेंटी के एवरेज से। थोड़े से डाउन रिकॉर्ड्स आप सभी को देखने को मिलेंगे। वेन्यू पर फाइव मैचेस में सेवेंटी थ्री रन से ट्वेंटी फोर के एवरेज से। रिसेंटली जो ओडीआई मैचेस उन्होंने प्ले किए 50 run, 124 run not out and 24 run. तीनों ही मैचेस में बहुत अच्छे टच में नजर आई, साथ ही बहुत अच्छा स्कोर किया। ओवरऑल देखा जाए तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेकिन आप सभी यहाँ से grand leagues and mini grand leagues की कुछ टीम्स में ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो यहाँ पर रिकॉर्ड्स को देखते हुए। आगे बात करेंगे टीम की तरफ से, साथ ही ओपन करेंगे Tazmin Brits, right hand batsman and head to head and venue पर इनके रिकॉर्ड्स बहुत ज़्यादा डाउन रहे हैं। Head to head four matches play किए हैं, एटीन रन से वेन्यू पर फोर मैचेस में नाइन्टी एट रन है। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात रहेगी इस सीरीज में कैसा प्ले करती हैं। टी ट्वेंटी आई मैचेस जो इन्होंने रिसेंटली प्ले किए हैं वहाँ पर ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस था, 78, 46 एंड 18। बाकी जो रिसेंटली ओडीआई मैचेस प्ले किए वहाँ पर आप देखोगे सिर्फ दो बड़ी इनिंग्स है, अदर सभी यहाँ पर मैचेस में बड़ा स्कोर नहीं कर पाई हैं। सिर्फ एक मैच में यहाँ पर फोर्टी फाइव एंड दूसरे मैच में यहाँ पर थर्टी टू रन इन्होंने स्कोर किए। बाकी सभी मैचेस में यहाँ पर ट्वेंटी से भी ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाई हैं। वन डाउन बैट करते हुए दिख सकती है एन बॉस राइट हैंड बैट्समैन है। हेड टू हेड एक मैच इन्होंने प्ले किया है, थ्री रन से वेन्यू पर थ्री मैचेस में थर्टी रन है। ओवरऑल देखा जाए तो टी ट्वेंटी आई सीरीज में इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगी। सुनील लुत्स एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकती हैं। राइट हैंड बैट्समैन है, head to head nine matches में सेवेंटी सेवन रन से स्कोर किए हैं, साथ ही फोर विकेट से। वेन्यू पर सिक्स मैचेस में वन हंड्रेड फोर रन से, साथ ही एक विकेट। अब आप देखोगे ना वेन्यू पर सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स उतने अच्छे देखने को नहीं मिलेंगे, बिकॉज कहीं ना कहीं देखा जाए ना तो इतना हाई स्कोरिंग वेन्यू नहीं है। बैट्समैन यहाँ पर fast bowlers and quality spinners के सामने यहाँ पर स्ट्रगल करते हैं, तो उतना अच्छे रिकॉर्ड्स किसी भी बैट्समैन के यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहे हैं। रिसेंटली इन्होंने ओडीआई में कैसा परफॉर्मेंस किया है, 107 run not out, 10 run, 10 run, 9, 53 and 5। उससे पहले टी ट्वेंटी आईज में इनका भी थोड़ा सा परफॉर्मेंस डाउन था, 1 run not out, 6 run not out and 13 run. Marizanne Kapp एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनके भी आप रिकॉर्ड्स देखोगे ना वेन्यू पर फाइव मैचेस में 76 रन, 25 के एवरेज से, साथ ही सिर्फ एक विकेट निकाल पाई हैं। हेड टू हेड काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड्स हैं, सेवन मैचेस में एट विकेट, साथ ही सेवनटीन के एवरेज से एट्टी फोर रन। ओवरऑल बात करें टी ट्वेंटी आई रिकॉर्ड्स के बारे में तो 96 मैचेस में 77 विकेट्स निकाल चुके हैं, साथ ही 1200 प्लस रन से 19 के एवरेज से रिसेंट फॉर्म इनका बहुत अमेजिंग रहा। सबसे पहले बात करेंगे टी ट्वेंटी आईज में 19 plus one wicket and 26 plus zero। उससे पहले टी ट्वेंटीज़ में 9 plus one and 27 plus one। Recently जो ओडीआई मैचेस प्ले किए हैं वहाँ पर विथ बैट विथ बॉल बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा, 100 plus 29, 21, 27 plus one wicket, 45 not out plus one wicket and 72 plus zero। Overall एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, साथ ही best captaincy vice captaincy pick आप सभी के fantasy टीम्स में यहाँ से रहने वाली है। C Tryon right hand batsman plus slow left arm orthodox bowling कराती हैं। हेड टू हेड नाइन मैचेस में 168 रन 24 के एवरेज से, साथ ही टू विकेट्स। वेन्यू पर सिक्स मैचेस में वन विकेट, साथ ही One hundred one run thirty four के एवरेज से। रिसेंट फॉर्म इनका टी ट्वेंटी आईज में बहुत अच्छा रहा, सॉरी टी ट्वेंटीज में ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस रहा। Thirteen not out plus two wicket, four plus zero, seven plus one, three not out plus zero, zero, four not out plus zero and nine plus two. Recently जो ओडीआई मैचेस प्ले किए seventy one zero zero and twenty five plus one wicket. Nadine de Klerk right hand batsman plus right arm medium pace bowling करेंगी। अब यहाँ पर आप रिकॉर्ड्स देखोगे ना, जो फर्स्ट दो ओडीआई इन्होंने प्ले किए थे न्यूजीलैंड वुमेन टीम के अगेंस्ट बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था, fifty eight not out plus two wicket and three wicket. Third ODI match में कंप्लीटली फ्लॉप रही विथ बैट भी एंड बॉलिंग से भी यहाँ पर एक भी विकेट नहीं निकाल पाई। इस सीरीज से पहले जो ओडीआई मैचेस उन्होंने प्ले किए वहां पर भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा, sixty plus one wicket, twenty four not out plus four wicket, twenty nine not out plus three wicket. T twenty I's में अगर बात करें तो five not out plus zero, twenty one not out plus zero and twenty not out plus one wicket. लेकिन टी ट्वेंटी आईज में न्यूजीलैंड वुमेन टीम के अगेंस्ट इनके रिकॉर्ड्स यहाँ पर आप सभी को एवरेज देखने को मिल जाएंगे। बात करेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में तो फोर मैचेस में सिक्सटी फाइव रन से प्लस यहाँ पर विकेट लेस है। वेन्यू पर सिक्स मैचेस में सिक्सटी सिक्स रन से प्लस विकेट लेस है। सिनालो जब तक इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगी। मसाबाता क्लास एक quality fast bowler, right arm medium pace bowling करेंगी एंड रिकॉर्ड्स के बारे में बात करें तो head to head four matches में वन विकेट, वेन्यू पर थ्री मैचेस में फाइव विकेट्स इनके। ओवरऑल टी ट्वेंटी आईज में फिफ्टी फोर मैचेस में थर्टी टू विकेट्स है। रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो। यहाँ से बात करेंगे एन मलवा के बारे में। Slow left arm orthodox bowling करेंगे, head to head four matches में फोर विकेट्स है, वेन्यू पर फाइव मैचेस में सिक्स विकेट्स है। टी ट्वेंटी आईज में थर्टी सिक्स मैचेस में थर्टी वन विकेट्स निकाल चुकी हैं। और बात करेंगे टी ट्वेंटी आई जो इन्होंने रिसेंटली प्ले किए, zero wicket, two wicket, one wicket and ODIs में ओवरऑल बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा। सिर्फ एक मैच को छोड़ दिया जाए बाकी सारे मैचेस में इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया। Three wicket, one wicket, three wicket and two wicket यहाँ से इन्होंने निकाली थी। ओवरऑल देखा जाए अगर टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग कराती है एंड जो भी पिच रिपोर्ट रहेगी ना उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर देखना होगा कि क्या सेकंड इनिंग में यहाँ पर पिच स्लो होती है। अगर यहाँ पर सेकंड इनिंग में पिच स्लो होती है तो उस केस में मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगी। कुछ grand leagues and mini grand league team में उस केस में यहाँ पर आप सभी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे करके चल सकते हो। Ayabonga Khaka right arm medium pace bowling करेंगे। हेड टू हेड सिक्स मैचेस में फाइव विकेट्स है, वेन्यू पर फोर मैचेस में थ्री विकेट्स है। रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा एवरेज देखने को मिल जाएगा। बात करेंगे बेंच प्लेयर्स के बारे में, बेंच पर भी आप सभी को बहुत सारे प्लेयर्स यहाँ से देखने को मिलेंगे। अगर कुछ भी अपडेट होती है टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाएगी। बात करें अगर ओपन डेथ बॉलर्स के बारे में, so Masabata Klaas, Marizanne Kapp and Ayabonga Khaka starting overs में बॉलिंग करेंगी। डेथ ओवर्स में मैरिजन कैप, आयाबोंगा खाका एंड इन्हीं के साथ नेडाइन डी क्लर्क जिन्होंने ओडीआई मैचेस में डेथ ओवर्स में बॉलिंग की, टी ट्वेंटी आईज में भी यहाँ पर डेथ ओवर्स में आप सभी को बॉलिंग करते हुए दिखाई दे सकती हैं। न्यूजीलैंड वुमेन टीम की तरफ से ओपन करेंगी Suzie Bates, right hand batsman head to head इन्होंने थर्टीन मैचेस प्ले किए हैं, फाइव हंड्रेड सेवनटीन रन से फिफ्टी सेवन के एवरेज से। टी ट्वेंटी आईज में बहुत अच्छे रिकॉर्ड्स रहा। अब लेकिन ओडीआई में आप देखोगे ना तो तीनों ओडीआई मैचेस में यहाँ पर फ्लॉप थी, लेकिन टी ट्वेंटी आईज मैचेस में यहाँ पर कमबैक कर सकते हैं, रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे हैं। वेन्यू पर फर्स्ट टाइम प्ले करेंगे, पूरी टीम यहाँ पर वेन्यू पर फर्स्ट टाइम प्ले करेंगी। टी ट्वेंटी आईज में वन फोर्टी मैचेस में ओवरऑल देखा जाए 29 के एवरेज से ऑलमोस्ट 4000 रन इन्होंने स्कोर किए हैं। साथ ही ओपन कर सकती है Bernadine Bezuidenhout right hand batsman ने हेड टू हेड एक मैच प्ले किया है, जीरो रन से वेन्यू पर फर्स्ट टाइम। टी ट्वेंटी में ओवरऑल ट्वेंटी टू मैचेस में टू ट्वेंटी वन रन से फोर्टीन के एवरेज से। अमीलिया कीर इंपॉर्टेंट प्लेयर है, right hand batsman plus leg break spin bowling करेंगे। रिसेंटली आप देखोगे ना ओडीआईज में इन्होंने क्या किया है, hundred run not out plus two important wickets, eighty eight not out plus zero, twenty two plus zero. Overall देखा जाए तो most important player plus best captaincy vice captaincy pick यहाँ से आप सभी की फैंटेसी टीम्स में रहने वाली हैं। हेड टू हेड एट मैचेस में थर्टी फोर रन से प्लस एट विकेट्स हैं, लेकिन जैसा इन्होंने रिसेंटली ओडीआई मैचेस में परफॉर्मेंस किया है विथ बैट, तो यहाँ पर विथ बैट भी बहुत अच्छा स्कोर कर सकती है। साथ ही बॉलिंग से तो रिकॉर्ड्स बहुत अच्छे हैं, एट मैचेस में एट विकेट्स अभी तक निकाल चुकी हैं। ओवरऑल बात करेंगे टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स के बारे में तो 62 मैचेस में 60 विकेट्स निकाल चुके हैं, साथ ही 25 के एवरेज से 738 रन इन्होंने स्कोर किए हैं। Sophie Devine right hand batsman plus right arm medium pace bowling करेंगे। रिसेंटली जो इन्होंने मैचेस प्ले किए five plus one, twelve plus zero, thirty plus three कुछ ऐसा परफॉर्मेंस था। हेड टू हेड इलेवन मैचेस में यहाँ पर आप देखोगे फिफ्टीन विकेट से साथ ही सेवेंटी नाइन के एवरेज से सिक्स ट्वेंटी एट रन इन्होंने स्कोर किए हैं। मैडी ग्रीन टी ट्वेंटीज में उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे बिकॉज इनका बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे होता है। जॉर्जिया प्लिमर भी सेम बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा डाउन रहेगा। ब्रूक हैलिडे के बारे में बात करेंगे सो यहाँ पर left hand batsman plus right arm medium pace bowling कराती हैं। हेड टू हेड एक मैच प्ले किया है, वेन्यू पर फर्स्ट टाइम प्ले करेंगे। बात करेंगे ओवरऑल टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स के बारे में सो नाइनटीन मैचेस में वन हंड्रेड फिफ्टीन रन से ट्वेल्व के एवरेज से साथ ही एक विकेट है। रिसेंट फॉर्म के बारे में बात करें तो जो रिसेंटली इन्होंने ओडीआई मैचेस प्ले किए हैं seventy six plus zero, one plus zero, thirty seven not out plus zero कुछ ऐसा परफॉर्मेंस रहा। Hannah Rowe right arm medium pace bowling करेंगे। रिसेंट फॉर्म ओडीआईज में तो बहुत अच्छा रहा, one wicket, forty not out plus one wicket, fifty two plus two wicket. Overall T twenty I's में थोड़े से रिकॉर्ड्स एवरेज रहे हैं, थर्टी सेवन मैचेस में एटीन विकेट्स हैं एंड टी ट्वेंटी आईज में बाकी परफॉर्मेंस देखें तो दो विकेट एंड एक विकेट कुछ ऐसा परफॉर्मेंस रहा है। ली तहू एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, रिकॉर्ड्स भी काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे इनके। Seventy seven T twenty matches में सेवेंटी सिक्स विकेट्स है। हेड टू हेड बात करेंगे तो एट मैचेस में फोर विकेट्स है। वेन्यू पर ली तहू भी फर्स्ट टाइम प्ले करेंगे जैसा मैंने बताया। ओडीआईज में अगर देखा जाए तो zero wicket, two wicket, three wicket कुछ ऐसा परफॉर्मेंस रहा। उससे पहले टी ट्वेंटी आईज में यहाँ पर zero wicket and four wicket कुछ ऐसा परफॉर्मेंस था। एडन कार्सन एक और इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकती हैं, राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलिंग करेंगे। हेड टू हेड टू मैचेस में टू विकेट है। वेन्यू पर यहाँ पर फर्स्ट टाइम प्ले करेंगे। टी ट्वेंटी आईज में ओवरऑल फिफ्टीन मैचेस में ट्वेंटी विकेट्स अभी तक निकाल चुकी हैं। Fran Jonas slow left arm orthodox bowling करेंगे। हेड टू हेड टू मैचेस में यहाँ पर विकेट लेस है। टी ट्वेंटी आईज में ओवरऑल सेवनटीन मैचेस में फोर्टीन विकेट्स इन्होंने निकाली हैं। रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा आप सभी को यहाँ से एवरेज देखने को मिल जाएगा। बेंच पर बहुत सारे प्लेयर्स आप सभी को यहाँ से देखने को मिलेंगे, लाइक अगर जेस कीर अगर प्ले करती है एक और इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ से हो सकती है। बात करेंगे ओपन डेथ बॉलर्स के बारे में सो फ्रान जोनस, ली तहू एंड हैना रोव आप सभी को स्टार्टिंग ओवर्स में बॉलिंग करते हुए दिखाई दे सकती है। यहाँ पर हमारे एडिटर ने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी। बात करेंगे डेथ ओवर्स के बारे में सो ली तहू, सूफी डिवाइन एंड मीलिया कीर आप सभी को यहाँ पर डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हुए दिखाई देंगी।
तो चलिए फ्रेंड्स अब डिस्कस करते हैं मेरी इस मैच की इनिशियल टीम के बारे में। बाकी आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आ रही होगी एंड अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हो एंड अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी आप सभी से, इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए। सो फ्रेंड्स अभी के लिए ये है मेरी इस मैच की इनिशियल टीम। अब इस टीम में आप सभी को आफ्टर लाइनअप्स बहुत सारे चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। फिलहाल के लिए अगर देखा जाए तो विकेट कीपिंग सेक्शन से आइजाबेला गेज को पिक करके चल रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से लॉरा वॉल्वार्ट एंड सूजी बेट्स को मैंने पिक किया है। ऑलराउंडर सेक्शन से मीलिया की, Sophie Devine, Marizanne Kapp, C Tryon and Nadine de Klerk को पिक किया है। बॉलिंग सेक्शन से ली तहुहू, मसाबाटा क्लास एंड एन मलाबा को यहाँ पर मैंने पिक किया है। कैप्टनसी मैंने दी है अमीलिया कीर को, वाइस कैप्टन मैंने किया है मैरिजन काप को। गाइस फिलहाल के लिए ये है मेरी इस मैच की इनिशियल टीम। एंड जैसा मैंने बताया इस टीम में बहुत सारे चेंजेस हो सकते हैं बिकॉज फाइनल पिच रिपोर्ट जो रहेगी ना यहाँ पर जो हमारी टीम होने वाली है फाइनल पिच रिपोर्ट के बेसिस पे होने वाली है। अभी के लिए अगर देखा जाए तो ये यहाँ इस वेन्यू पर बहुत पहले मैचेस खेले गए थे, इसलिए यहाँ पर कोई भी अपडेट नहीं मिली है। फाइनल टीम्स एंड अपडेट्स के लिए जो फाइनल पिच रिपोर्ट रहने वाली है, जो भी अपडेट होने वाली है ना, मैं आप सभी को यहाँ पर टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म कर दूंगा। Link in the description box. Telegram channel को आप सभी याद से ज्वाइन कर लेना। बाकी आई होप गाइस आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। कैसी लगी ये वीडियो आप सभी कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। साथ ही गाइस अगर आप सभी को वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए and if you are new so make sure to subscribe our channel. साथ ही गाइस जैसा मैंने बताया फाइनल टीम्स एंड अपडेट्स के लिए टेलीग्राम चैनल के साथ ज्वाइन कर लेना, जिसकी लिंक आप सभी को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं जल्दी किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you guys, thank you so much for watching this video.